नमस्कार, मिश्रा जी की मिश्री। जी हाँ, मेरा नाम है अरुण मिश्रा और आज हम बात कर रहे हैं, वैसे ये मैं थैली भर के ले आया हूँ और ये है मिश्री, जिसको मराठी में खड़ी साखर बोलते हैं। आप अपने लैंग्वेज में क्या बोलते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए आज इसके हम जानेंगे कि ऐसी नौ बीमारियां जिसमें ये जो मिश्री है वो आपको ज़रूर खानी चाहिए और उन नौ बीमारियों में ये बहुत ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। आप अपने घर पे इसे ज़रूर रखिए क्योंकि इसके कमाल के फ़ायदे आयुर्वेद की संहिताओं में बोले गए हैं। स्वागत है आप सभी का mishraveda में और आज हम बात कर रहे हैं हमारे ही नाम से जुड़ी हुई एक चीज़ के बारे में जिसका नाम है मिश्री। तो ये मिश्री हम सभी को घर पे कई बार मिल जाती है, कई बार प्रसाद के रूप में मिल जाती है। अब अष्टांग हृदय नाम का जो आयुर्वेद का एक ग्रंथ है जो बृहत्त्रयी में आता है, बृहत्त्रयी मतलब आयुर्वेद की जो तीन सबसे मेन संहिताएं हैं, चरक, सुश्रुत और अष्टांग, इन संहिताओं में से एक जो है अष्टांग हृदय, उसके चैप्टर नंबर फाइव में इसके कई सारे फायदे बताए गए हैं। और दूसरा वही वाग्भट जी का सेकंड जो ग्रंथ है अष्टांग संग्रह, उसके चैप्टर नंबर सिक्स में इस मिश्री के कई सारे फायदे बोले हैं। तो चलिए वो नौ फायदे जो या नौ बीमारियां जिसमें आपको इसे जरूर खाना चाहिए। नंबर वन फायदा इसका बताते हुए बोला गया है वृष्या। वृष्या शब्द का मतलब होता है कि जो आपके शुक्र धातु को नरिश करने का काम करती है। अब आप में से ऐसे लोग जिनको शुक्र धातु से रिलेटेड बहुत सारी तकलीफ है, क्लिनिक में कई सारे पेशेंट आते हैं और बोलते हैं कि हमने बहुत सारा हस्त मैथुन किया था, मास्टरबेशन किया था, उसके कारण शरीर कमजोर हो गया है, वेट गेन नहीं हो रहा है, ब्रेन पे इम्पैक्ट हुआ है, जो कुछ भी। या ऐसे लोग जिनको बार बार सेक्सुअल एक्टिविटीज़ करने की आदत है, शादी हुई है, या किसी भी कारण से, सपोज कि आप धूप वूप में बहुत काम करते हैं, रात में बहुत आप जागते हैं और किन्हीं कारणों से आपका शुक्र धातु जो बनना है या तो कम हो गया है या उसकी मात्रा कम निकलती है या शुक्र जो है उसमें जलन होने की तकलीफ है, तो आप अगर अपने शुक्र धातु को नरिश करना चाहते हो तो मिश्री आपको जरूर खाना चाहिए। या ऐसे जो कपल्स है, जो लेडीज़ है कि जो बोलते हैं कि सेक्सुअल एक्टिविटी के बाद हम बहुत थक जाते हैं, एक्सट्रीम थकान फटीग होता है। मेल्स में जो लोग कई बार बोलते हैं कि भाई सेक्सुअल एक्टिविटीज़ हमने कर ली तो उससे मतलब रिकवर होने में कई बार हमें तीन पाँच सात सात दिन तक लग जाता है। इन सारी कमजोरियों में मिश्री तीन से पाँच ग्राम की मात्रा में खाना आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। नंबर टू आता है शत। शत मतलब आप में से ऐसे लोग जिनको इंजरी हुई है, कहीं भी चोट लगी है, आप गाड़ी वाड़ी में ट्रैवल कर रहे थे और सडन कोई पे मुक्का आके लग गया, कोई चोट लग गई, कुछ भी, सो किसी भी कारण से अगर आपको इंजरी हुई है, चोट लगी है, उस चोट से अगर आपकी बॉडी फिर सूखती जा रही, सपोज कोई बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ था, अब शरीर आपका सूखने लग गया है, तो ऐसे में मिश्री आप खाएंगे तो आपके लिए वो हीलिंग करने में मदद करेगी। नंबर थ्री बीमारी जो कि वाग्भट जी बोलते हैं उसमें मिश्री फायदेमंद होगी, उसका नाम है क्षीण। क्षीण मतलब अगर आपका शरीर सूखने लग गया है, कमजोर होने लग गया है, वीक होने लग गया है। वैसे शत क्षीण को हम एक टाइप से ही एक जैसी बीमारी कई बार मानते हैं कि इंजरीज होने के कारण शरीर सूखना, तो किसी भी वजह से अगर आपका वेट लॉस होने लग गया है, शरीर का वेट सूखने लग गया है कि पहले वजन 50 किलो था अब केवल 32, 35, 40 किलो बचा है, या पहले अच्छा खासा हेल्दी बॉडी थी, अब जैसे जैसे टाइम हो रहा है बॉडी एकदम सूखती जा रही है, कमज़ोर होते जा रहे हैं, और कुछ एक ऐसी चीज़ है क्या जो हम खाएं हमें थोड़ा आराम दे, तो उसमें आयुर्वेद में बोला है कि मिश्री एक चीज़ है जो कि सूखने वाले शरीर को फिर से रिकवर करने में मदद करती है। चौथी बीमारी या चौथा नंबर जो इस मिश्री का फायदा है वो है रक्तपित्त। रक्तपित्त अर्थात आप में से ऐसे लोग जिनको ब्लीडिंग रिलेटेड तकलीफ होती है, जिनके रस और रक्त धातु के अंदर पित्त एक्स्ट्रा मात्रा में बढ़ गया है, गर्मी एक्स्ट्रा मात्रा में बढ़ गई है और उसके कारण आपको ब्लीडिंग होती है, नाक से खून निकलता है, कान से खून, आँख से, मुंह से, गुदा द्वार से, यूरिनरी एरिया से, पीरियड्स में बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, इंटरनल हेमरेज होने की जिनको तकलीफ हो जाती है, गर्मियों के मौसम में जिनकी बार बार नाक फूटने का बोलते कि ब्लीडिंग होने लगती है। सो जिनको बार बार कहीं से भी रक्त जाने की तकलीफ है, स्पेशली लेडीज़ को जब पीरियड्स में अगर बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है या बहुत लंबे दिनों तक ब्लीडिंग होती है, तो ऐसे में मिश्री आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी, क्योंकि ये रक्त के अंदर जो बढ़ा हुआ पित्त है, जो गर्मी है, हीट है, उष्णता है रक्त के अंदर की, उसे ये कम करने का काम करता है। पांचवा नंबर जो कि इसका फ़ायदा है वो है अनिलह। अनिलह शब्द का मतलब होता है कि वात के बढ़ने के कारण जो जो बीमारी होती है। अब वात के कारण हम सभी जानते हैं कि वात क्या है, रुक्ष, वात ड्राई है, वात सुखा देता है, वात पेन पैदा करने का काम करता है, वात स्किन को ड्राई कर देगा, हार्ट खुरदुरा कर देगा, स्किन को ड्राई कर देगा, बॉडी का रंग काला कर देगा, ऐसे करके वायु बहुत सारे रोग पैदा करता है। तो जिनको भी वात के कारण, वात के कारण मतलब जो लोग रात में जागते हैं, बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग करते हैं, बहुत ज़्यादा बोलते हैं, जिनका व्यायाम बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में जो सोचते हैं, ये सारी एक्टिविटीज़ आपके शरीर में वात बढ़ाने का काम करेंगी। तो जिनके शरीर में वायु बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ गया है, स्पेशली 40-45 के बाद जब जैसे जैसे एज बढ़ रही है, 60 70 80 की एज हो रही है और आप बहुत जल्दी थकने लग गए हैं, कमज़ोर होने लग गए हैं, वायु के कारण आपका शरीर सूखते जा रहा है, नींद नहीं आती है, बॉडी में हमेशा कमजोरी बनी रहती है, ऐसी सारी की सारी प्रॉब्लम में अगर आप मिश्री खाते हैं तो आपको ये बहुत अच्छा फ़ायदेमंद कर रहेगा, क्योंकि ये मधुर मीठी है और वात को कम करने वाले जो टेस्ट है वो कौन से तीन हैं आप कमेंट करके बताइए, जो लोग भी जानते होंगे। चलिए मैं बोल देता हूँ, मीठा, खट्टा, नमक, ये तीन जो टेस्ट हैं ये वायु को कम करते हैं। तो ये मधुर रस की होती है और वायु से रिलेटेड, वायु से रिलेटेड जो भी आपको तकलीफ है उसमें ये फायदेमंद रहेगा। छठे नंबर पे आता है दाह। छठा फायदा इस मिश्री खाने का आपको जो मिलेगा, तो आप में से जिन लोगों को शरीर में कहीं भी जलन होने की तकलीफ है, आँख में, दिमाग में, मुंह में, हाथ पैर में, कहीं भी पेशाब में, गुदा द्वार में, जिनको शरीर में ऑल द टाइम दाह जलन होती रहती है, डायबिटीज़ चेक कर लेना, अगर शुगर की रिपोर्ट बढ़ी है, जलन हो रही है, तब ये काम नहीं करेगी। बट शुगर की रिपोर्ट आपकी नॉर्मल है और फिर बॉडी में जलन हो रही है, ऐसे लोग जो बोलते हैं हम धूप में जाते हैं तो हमारी वाट लग जाती है, धूप में जाते ही सिर दर्द होने लगता है, शरीर एकदम आग की तरह, अंगारे की तरह जलने लग जाता है। तो शरीर में किसी भी पार्ट में किसी भी टाइप की जलन है तब आपको मिश्री अपने डाइट में ज़रूर इंट्रोड्यूस करनी चाहिए। सातवां नंबर आता है जिनको बहुत बार बार प्यास लगती है, जिसको त्रुट बोला गया है। सो जिनको बार बार बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, मुंह सूखता है, कितना भी पानी वानी पी ले, कुछ भी कर ले, पर वो प्यास ख़त्म नहीं होती, मुंह का सूखना जो है वो ख़त्म नहीं होता है। फिर से शुगर की एक बार रिपोर्ट करा लीजिए। अगर आपका शुगर लेवल एकदम नॉर्मल है और फिर भी मुंह सूखने की समस्या आपकी नहीं जा रही है, या कुछ भी हल्का सा गर्म खा लिए तो मुंह सूखने लगता है, रात में मुंह सूखने के कारण बार बार उठ के पानी पीना पड़ता है और जितनी बार पानी पीते हैं उतनी बार पेशाब जाना पड़ता है, तो ऐसे में जिनको कई कारणों से मुंह सूखने की तकलीफ है, शुगर नॉर्मल है बट मुंह सूखता है, तो आप मिश्री जरूर खाइए क्योंकि ये प्यास खत्म करने का काम करता है। या मिश्री के टुकड़े को लेके आप चूस चूस के भी खा सकते हैं। आठवें नंबर की बीमारी है सर्दी। सर्दी मतलब जिनको बार बार वॉमिटिंग होती रहती है, वॉमिट होता है या वॉमिट के सेंसेशंस आते रहते हैं। तो आप में से ऐसे लोग जो मोशन सिकनेस ट्रैवल करते हैं तब तकलीफ जिनकी बढ़ने लग जाती है, या मतलब कुछ भी थोड़ा सा चेंज वेंज हुआ, खाने का टाइम हुआ था पर खाना नहीं खाया और फिर उल्टी जैसे फील होने लग गया, तो ऐसी सारी तकलीफ़ों पे, मतलब कोई भी, कई लोगों को मौसम चेंज हुआ, एक जगह से दूसरी जगह गए, ट्रैवल कर रहे हैं, ऐसे सारे कंडीशन में अगर बार बार उल्टी होने के सेंसेशन जिनको बार बार फील होते रहता है या हो भी जाता है, तो ऐसे में अगर मिश्री का टुकड़ा मुंह में रख के चूसेंगे तो ये उस सेंसेशन को या उल्टी बार बार होने को कंट्रोल करेगा। और लास्ट, आप में से ऐसे लोग जिनको मूर्छा आ जाती है, चक्कर वक्कर खा के पूरा गिर ही जाते हैं, कुछ ध्यान ही नहीं रहता, दो तीन मिनट के लिए डले रहते हैं, फिर ध्यान आता है कि अरे मैं कहाँ पे हूँ, मैं कौन हूँ, मेरा नाम क्या है। तो जिनको बार बार चक्कर, मूर्छा, मूर्छा मतलब आप एकदम ऐसे गिर ही जाओगे जब आएगा, तो जो इतने कमज़ोर है कि जिनको बार बार मूर्छा आती रहती है, फेंट हो जाते हैं, गिर जाते हैं, उस तकलीफ़ को कंट्रोल करना है तो मुंह में मिश्री आप रख के ज़रूर चूस चूस के खा सकते हैं। तो इतने सारे फ़ायदे आयुर्वेद में मिश्री के बताए गए हैं। अब सवाल कब खाना है, तो जब मन करे तब खा सकते हो, और किसे खाना है तो इस वीडियो में बताया है। कितना खाना है, तीन से पाँच ग्राम की मात्रा में खा सकते हो। स्पेशली एक स्पेशल चीज़ ध्यान रखिए, आप में से ऐसे लोग जिनको गुड़ बिल्कुल भी हजम या बर्दाश्त नहीं होता, मतलब मीठा खाने का मन करता है पर जैसे ही गुड़ या गुड़ से बने आप कुछ प्रोडक्ट खा लेंगे आपकी तकलीफ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ऐसे लोगों को फिर मिश्री बहुत सेफ रहेगी क्योंकि ये नेचर में ठंडी होती है, गुड़ गर्म होता है। तो जिनको गुड़ खाने से मुंह में छाले वाले आ जाते हैं, गर्मी होने लगती है, हीट बढ़ जाती है, ऐसे सारे लोगों के लिए मिश्री खाने में फ़ायदेमंद रहेगी। आप दूध में इसकी खीर बनाकर खा सकते हैं, डायरेक्ट खा सकते हैं, शरबत बनाकर खा सकते हैं, जैसा पसंद हो वैसा खा सकते हैं। ये तो थी मिश्रा जी की मिश्री, और आपको ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, और कौन से टॉपिक पे आप वीडियोस देखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे।